नमस्कार दोस्तों, झारखंड में जो है मौसम पूरी तरह बदल रहा है। झारखंड के 10 ऐसे जिले जहां पे भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। जी हां दोस्तों, झारखंड मौसम समाचार में आपका स्वागत है। यहां पे खबर ऐसी बताई जा रही है कि दोस्तों तेज आंधी तूफान के साथ दोस्तों पूरी तरह मौसम बदलता हुआ हमें देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो झारखंड में, ऐसे में अगर आप भी झारखंड के जितने भी सारे जिले उनमें से किसी भी जिले में रहते हो ना, तो एक काम कर दीजिए, इस वीडियो को आप जो है लाइक कर दीजिए, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे कमेंट करके बताइए कि आप जो है यहाँ पे पूरे जो है झारखंड के कौन से क्षेत्र में रहते हो। आपको बता दूं दोस्तों, राजधानी रांची समेत आसपास के जिलों में मौसम का मिजाज बदलने लगा है और रांची के कुछ एक जगहों पर तो दोस्तों बूंदाबूंदी भी हमें देखने को मिली है। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखोगे तो रामगढ़ में हुई वर्षा के कारण यहाँ पे तापमान जो है चालीस से लुढ़क कर हमें देखने को मिल रहा है उनतीस डिग्री, मतलब दोस्तों काफी ज्यादा यहाँ पे जो है गर्मी से राहत देखने को मिली है। ऐसे में रांची में अगर आप देखोगे तो पिछले चौबीस घंटों के दौरान काफी ज्यादा बादल छाए देखने को मिले हैं, तापमान भी गिरता देखने को मिला है और चालीस से सैंतीस डिग्री हमें तापमान देखने को मिला है पिछले चौबीस घंटों के दौरान, और बूंदाबूंदी भी देखने को मिली है जिसके कारण मौसम सुहाना हुआ है। अब यहाँ पे मौसम विभाग के केंद्र के मुताबिक दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि दोस्तों आज हमें जो है ना यहाँ पे उत्तर पूर्वी यानी हिस्से यानी कि दोस्तों देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, गिरिडीह, धनबाद, साहिबगंज में यहाँ पे जोरदार बारिश की चेतावनी दी गई है। यहाँ पे येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। और इसके साथ अगर आप दक्षिणी हिस्सों की बात कर ले जिसमें पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां भी शामिल है, जहाँ पे मौसम विभाग ने भारी बारिश के साथ ये कहा है कि दोस्तों यहाँ पे भी मौसम पूरी तरह बदलेगा। साथ ही इन सभी जिलों में दोस्तों चालीस से पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं देखने को मिलने वाली है और तेज हवाओं के बहाने के साथ दोस्तों यहाँ पे जो है आपको ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है, क्योंकि यहाँ पे कई ऐसे भी क्षेत्र होंगे जहाँ पे गरज चमक भी काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। मौसम विभाग ने जो है आमजनों को मौसम के बदले तेवर से सतर्क रहने की भी सलाह दी है। वहीं दोस्तों राजधानी में जो है ना आज से लेके आपको काफी ज्यादा मौसम बदलता देखने को मिलेगा, हल्की से मध्यम बारिश भी देखने को मिलने वाली है। वैसे पिछले चौबीस घंटों के दौरान की भी बात करें तो कई जगहों पर मेघ गर्जना और आपको जो है आंधी तूफान भी देखने को मिली है। अभी भी राज्य के कई ऐसे जिले हैं जहां पे दोस्तों थोड़ी गर्मी देखने को मिली थी, लेकिन आज से हमें कई ऐसे क्षेत्र देखने को मिलेंगे जहां पे लगभग गर्मी खत्म ही हो जाएगी और जहां पे हमें पिछले चौबीस घंटों में लू देखने को मिली थी वहां से भी राहत देखने को मिलेगी। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो है भीषण गर्मी से राहत तो देखने को मिल रही है, साथ में प्री मानसूनी बारिश भी अच्छी खासी देखने को मिली है। और अब यहाँ पे स्टार्ट होती हुई प्री मानसूनी बारिश के कारण हमें कई जगहों पर येलो अलर्ट जारी करते हुए देखने को मिला मौसम विभाग के कारण, जिसके कारण मौसम सुहाना हुआ। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, गिरिडीह, धनबाद और साहिबगंज जिले में तो दोस्तों बारिश की काफी ज्यादा संभावना है ही है। साथ में दोस्तों यहाँ पे जो है सिमडेगा में भी और सिंहभूम में भी काफी अच्छी खासी बारिश हमें देखने को मिल सकती है। वहीं दोस्तों ये बदलते मिजाज को लेकर यहाँ पे मौसम विभाग का यही कहना है कि दोस्तों कई ऐसे भी क्षेत्र रहेंगे जहाँ पे मेघ गर्जना भी देखने को मिल सकती है। और अगर आपके यहाँ पे भी ज्यादा बारिश और दोस्तों बिजली कड़क रही है तो आप घर से बाहर ना निकले और आप जो है एक पक्के मकान में ही रहे। दोस्तों कच्चे मकानों, पेड़ों के नीचे या फिर दोस्तों बिजली के खंभों से दूर ही रहे, क्योंकि यहाँ पे खबर ऐसी बताई जा रही है कि कई लोगों की मृत्यु हर साल होती है बिजली गिरने के कारण। तो आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा ऐसी चीज़ों में। वहीं दोस्तों आपको मैं बता दूं कि पलामू में और गढ़वा एक दो ऐसे जिले हैं जहां पे दोस्तों पिछले चौबीस घंटों के दौरान हमें भले ही गर्मी देखने को मिली, लेकिन अब यहाँ पे गर्मी से राहत देखने को मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पे भी बारिश मौसम बदलेगा। वैसे आप कहाँ पे रहते हो पूरे जो है यहाँ पे झारखंड में, हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। बाकी दोस्तों एक एक जिले की बात कर लेते हैं कि दोस्तों एक एक जिले में कैसा मौसम रहने वाला है। तो यहाँ पे जो है आपको बता दूं दोस्तों, लोहरदगा में बताया जा रहा है चौबीस से अड़तालीस घंटों में भारी बारिश की चेतावनी है। यहाँ पे सिर्फ बारिश ही नहीं तो गरज चमक भी काफी ज्यादा देखने को मिलने वाली है। और मौसम विभाग का यही कहना है कि दोस्तों तापमान में काफी ज्यादा गिरावट, तापमान देखोगे तो इकतीस और बत्तीस डिग्री है और काफी ज्यादा बारिश की चेतावनी यहाँ पे लोहरदगा में है। ऐसे में लातेहार में भी दोस्तों जोरदार बारिश की चेतावनी देते हुए मौसम विभाग ने यही कहा है कि गर्मी से बिल्कुल आपको राहत देखने को मिलने वाली है और जोरदार बारिश के साथ मौसम सुहाना रहेगा। कोडरमा में भी दोस्तों मध्यम दर्जे बारिश की काफी ज्यादा जो है प्रबल संभावना देते हुए मौसम विभाग ने यही कहा है कि यहाँ पे जो है ना मौसम सुहाना बना रहेगा और गर्मी से राहत देखने को मिलेगी। खूंटी में तो दोस्तों भयंकर बारिश के साथ गरज चमक देखने को मिलेगी और वज्रपात की भी काफी ज्यादा यहाँ पे जो है प्रबल संभावना देते हुए मौसम विभाग ने कहा है कि आप अपना ध्यान रखिएगा। ऐसे में जामताड़ा का भी यही कहना है कि दोस्तों जोरदार बारिश देखने को मिलने वाली है और मौसम यहाँ पे पूरी तरह ठंडा देखने को मिलेगा। गर्मी तो लगभग ना के बराबर होने वाली है यहाँ पे और मौसम सुहाने के साथ ही यहाँ पे हजारीबाग की बात कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों हजारीबाग में भी जोरदार बारिश की चेतावनी आज हमें देखने को मिलेगी। वैसे अगर आप हजारीबाग में रहते हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपके यहाँ पे बारिश हो रही है नहीं। और चौबीस घंटों में दोस्तों यहाँ पे काफी ज्यादा बारिश की संभावना है। गुमला में भी आप देख सकते हो कि आज कल परसों दो तीन दिन लगातार जोरदार बारिश, गरज चमक, तेज हवाएं देखने को मिलने वाली है और दोस्तों मौसम यहाँ पे तो पूरी तरह जो है बदलता हुआ हमें देखने को मिलेगा। गोड्डा में दोस्तों यहाँ पे वैसे तो जो है मध्यम दर्जे बारिश देखने को मिलेगी, लेकिन वही बात है कि दोस्तों काफी अच्छा मौसम यहाँ पे भी रहने वाला है। गर्मी लगभग ना के बराबर होगी और मौसम सुहाना भी देखने को मिलेगा। ऐसे में अगर आप देखोगे तो गिरिडीह में भी चौबीस से अड़तालीस घंटों में बादलों की आवाजाही के साथ मौसम बदल रहा है और यहाँ पे भी हमें बारिश देखने को मिलेगी। गर्मी का नामो निशान आप कह सकते हो खत्म होने वाला है अगर आप देखोगे तो गिरिडीह में भी, और चिटपुट से मध्यम दर्जे बारिश देखने को मिलेगी। ऐसे में गढ़वा में दोस्तों वैसे तो जो है तापमान सैंतीस अड़तीस डिग्री के आसपास है, लेकिन बारिश की काफी ज्यादा संभावना और गढ़वा में भी अब जो है गर्मी से राहत हमें देखने को मिलने वाली है। छिटपुट से मध्यम दर्जे बारिश भी हमें देखने को मिलेगी गढ़वा में। ऐसे में पूर्वी सिंहभूम में तो वैसे ही दोस्तों येलो अलर्ट जारी किया गया है, मतलब यहाँ पे तो बारिश होने वाली है और वही हमें चौबीस से अड़तालीस घंटों में देखने को मिलेगी। ऐसे में दुमका देखोगे तो दोस्तों दुमका में भी छिटपुट से मध्यम दर्जे बारिश अब स्टार्ट हो चुकी है और मौसम सुहाना बनने वाला है यहाँ पे भी और ठंडी आपको देखने को मिलेगी। अब वही बात कर लेते हैं कि दोस्तों यहाँ पे जो है धनबाद का मौसम कैसा रहेगा, तो वही बताया जा रहा है कि दोस्तों धनबाद में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है ना आपको जोरदार बारिश के साथ गरज चमक देखने को मिलेगी। यहाँ पे ऐसा बताया जा रहा है कि यहाँ पे आपको जो है छिटपुट बारिश तो देखने को मिलेगी, साथ में गरज चमक भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलने वाला है। देवघर में भी आप देखोगे तो दोस्तों आज कल परसों लगातार बारिश की काफ़ी ज़्यादा संभावना बताई जा रही है। गर्मी से बिल्कुल राहत देखने को मिलेगी और मौसम काफ़ी ज़्यादा सुहाना भी देखने को मिलेगा। बोकारो की बात कर लेते हैं दोस्तों, बोकारो में तो ऐसा बताया जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा जो है मौसम बदलने वाला है। यहाँ पे जो है छिटपुट से मध्यम दर्जे बारिश देखने को मिलने वाली है और दोस्तों मौसम सुहाना भी रहेगा। अगर आप भी बोकारो में रहते तो कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप कहाँ पे रहते हो। वहीं बात कर ले चतरा की, तो दोस्तों चतरा में भी बादलों की काफी ज्यादा आवाजाही देखने को मिल रही है। मौसम विभाग का यही कहना है कि दोस्तों यहाँ पे बारिश हमें जरूर देखने को मिलने वाली है यहाँ पे आज और कल में, और वैसे ये मौसम आपको पूरा हफ्ता ही देखने को मिलेगा। चतरा में अगर आप भी रहते हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सिमडेगा में तो दोस्तों मौसम विभाग का कहना है कि आज जोरदार बारिश होने वाली है, गरज चमक भी देखने को मिलने वाली है और दोस्तों आज रात से जोरदार बारिश के साथ आपको मौसम पूरी तरह बदलता देखने को मिलेगा। तो अगर आप भी सिमडेगा में रहते तो कमेंट करके बताइएगा। खरसावां की बात कर ले तो गरज चमक के साथ खरसावां में भी मौसम बदल रहा है। यहाँ पे भी जो है छिटपुट से मध्यम दर्जे बारिश हमें देखने को मिलेगी, तो एक दो जगह पर जोरदार बारिश भी हो सकती है। सरायकेला में भी कुछ ऐसे मौसम है, क्योंकि दोस्तों सरायकेला में भी बारिश की अब जो है हमें देखने को मिल चुकी है स्टार्ट, और यहाँ पे बारिश काफ़ी ज़्यादा भी देखने को मिलेगी एक दो जगह पे, तो बाकी जगह पे जो है थोड़ी बहुत बारिश देखने को मिलेगी। अगर आप भी सरायकेला में रहते तो वीडियो को लाइक करना। साहिबगंज की बात कर लेते हैं दोस्तों, साहिबगंज में जो है मध्यम दर्जे बारिश देखने को मिलने वाली है। एक दो जगह पे दोस्तों थोड़ी बहुत बारिश, तो एक दो जगह पे दोस्तों यहाँ पे जोरदार बारिश भी हो सकती है। राजधानी रांची की बात कर ले तो रांची में तो दोस्तों वैसे मौसम सुहाना है ही है, जोरदार बारिश तो हमें वैसे ही देखने को मिल रही है रांची में, और अब जो है गरज चमक भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। मौसम विभाग का यही कहना है कि दोस्तों यहाँ पे तो जो है मौसम सुहाना बना रहेगा और रांची वासियों के लिए जो है गर्मी का लगभग जो है खत्म ही होने वाली है। ऐसे में दोस्तों रामगढ़ की बात कर ले तो रामगढ़ में भी छिटपुट बूंदें देखने को मिलने वाली है और मौसम परिवर्तित हमें रामगढ़ के कई क्षेत्रों में देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे मौसम विभाग के जानकारी के मुताबिक दोस्तों आपको जो है मौसम सुहाना तो बने रहेगा ही। पलामू में दोस्तों वैसे गर्मी देखने को मिली थी, लेकिन अब गर्मी से राहत है, क्योंकि चौबीस से अड़तालीस घंटों में बादलों की आवाजाही के साथ बारिश यहाँ पे देखने को मिलेगी, काले बादल मंडराते देखने को मिलेंगे और मौसम सुहाना रहेगा। वैसे अगर आप पलामू में तो बताइएगा कि कैसा मौसम है पलामू का, गर्मी देखने को मिल रही है या बादल छाए हुए देखने को मिल रहे हैं। पाकुड़ में दोस्तों वैसे गर्मी जरूर देखने को मिली थी, लेकिन अब गर्मी नहीं है, क्योंकि अब बारिश की संभावना काफ़ी ज़्यादा प्रबल देखने को मिल रही है। और अगर आप देखोगे तो पाकुड़ में आपको जो है मौसम काफ़ी ज़्यादा सुहाना बना रहेगा और मौसम विभाग का ये कहना है यहाँ पे भी छिटपुट से मध्यम दर्जे बारिश देखने को मिलेगी। ऐसे में अगर आप भी पाकुड़ में रहते हैं तो इस वीडियो को जो है लाइक जरूर करना। मतलब दोस्तों अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अब जो है ना लगभग सभी जगहों पे जो है गर्मी लगभग खत्म ही होने वाली है। मतलब दोस्तों लू चलने की संभावना अब कहीं पे भी नहीं बताई जा रही है। एक दो जगह ऐसी है जहाँ पे थोड़ी बहुत लू चल सकती है, लेकिन बाकी तो सभी जगह, जी हाँ दोस्तों सभी जगह बारिश जो है अपना प्रकोप ढा रही है। और दोस्तों प्री मानसूनी बारिश काफ़ी अच्छी मौसम यहाँ पे पूरा बदल रही है और गर्मी से राहत तो देखने को मिल ही रही है। साथ में दोस्तों किसानों के लिए भी काफ़ी अच्छी खबर है, क्योंकि दोस्तों उनके जो है बुआई का समय हो चुका है और अब जो है उनके फसल यहाँ पे आने का भी समय हो चुका है। इसमें अगर बारिश अच्छी आ जाए, मानसूनी बारिश, तो दोस्तों उनके लिए भी काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ जाती है। तो आप कहाँ पे रहते हो पूरे जो है झारखंड में हमें कमेंट करके जरूर बताना। बाकी वीडियो पसंद आना तो इस वीडियो को जो है आप लाइक भी जरूर कर दीजिए।